So hey guys welcome back to my YouTube channel. So दोस्तों मैं हूं नजरुल रजा और आप देख रहे हैं आपका अपना ही चैनल Nashrin Electric Tech. दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको मैं एक 14 इंची cutter machine की फील्ड कॉइल को रिवाइंडिंग करना सिखाऊंगा। जैसा फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो, ये जो हमारी cutter machine है दोस्तों, ये हमारी हिटाची कंपनी की है और ये हमारी चौदह इंच ब्लेड वाली cutter machine है। दोस्तों इसकी जो फील्ड कॉइल है आप देख सकते हो, ये हमारी जो है जल चुकी है। इस वीडियो में आपको मैं इसकी फील्ड कॉइल को पूरी तरह से रिवाइंड करके दिखाने वाला हूँ। यहाँ पे इस फील्ड कॉइल को रिवाइंड करने के लिए एस डब्ल्यू जी हमें कौन सी यूज करनी है, किस तरह से दोस्तों हमें इसे रिवाइंड करनी है, आपको मैं यहाँ पे जो सारा जानकारी देने वाला हूँ। बस वीडियो को कंटिन्यू पूरा जरूर देखिएगा, काफी अच्छी जानकारी आपको यहाँ पे जो है मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं, अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और साथ में जो बंदे चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी हमारी आने वाली नई वीडियो होगी आप लोग को जल्द देखने को मिले। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस cutter machine को दोस्तों हमने यहाँ पे जो ऑलरेडी ओपन कर लिया, यानी कि इसके बॉडी से दोस्तों हमने यहाँ पे जो अलग कर लिया है। तो यहाँ पे जो हमारी वायर लगी थी जो हमारी स्विच पे जा रही है, इसको भी हमने यहाँ पे जो हटा लिया है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम इसकी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं इस मोटर के बारे में। ये मशीन हमारी 220 वोल्ट से 240 वोल्ट एसी करंट पे रन करती है। यहीं पे दोस्तों इसकी अगर वाटेज की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारी जो है बाईस वाट की है और यहाँ पे ये एम्पियर लेती है हमारी 10 एम्पियर। और यहीं पे दोस्तों अगर इसकी आरपीएम की बात की जाए, यानी कि राउंड पर मिनट जो हमारी होती है, यानी कि एक मिनट के अंदर दोस्तों हमारी कितनी बार आर्मेचर हमारी घूमती है, तो आप देख सकते हो अड़तालीस सौ आरपीएम यहाँ पे जो है दी गई है। तो यहाँ पे चलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसे रिवाइंड करने के लिए हमें यहाँ पे जो फील्ड कॉइल को सबसे पहला नंबर बाहर करनी है। तो यहाँ पे आपको जो है दो स्क्रू यहाँ पे जो है दिखाई देगी, आपको सिंपली इसे ओपन कर लेनी है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे मैं इसे निकाल लेता हूँ। तो फ्रेंड्स इसे बाहर करने से पहले आपको जो है कार्बन ब्रश पे एक जो है वायर जाती है, तो उस वायर को आपको जो है बाहर कर लेनी है। तो आपको जो है कुछ इस तरह से पेचकस लगानी है, ये वायर दोस्तों आपकी अलग हो जाएगी। देखिएगा यहाँ पे, ये देखिए ये हमारी जो अलग हो चुकी है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, इसको आपको जो कुछ इस तरह से हीट करनी है और हीट कीजिएगा, ज़्यादा हीट नहीं करनी है, हल्की हल्की से। और यहाँ पे ये हमारी फील्ड कॉइल दोस्तों बाहर आ जाएगी। चलिए मैं इसे बाहर कर लेता हूँ इस तरह से हीट करके। कि फील्ड कॉइल पे एक बार नज़र डाल लीजिए। देखिए यहाँ पे इसकी जो कॉइल है दोस्तों यहाँ पे पूरी तरह से हीट हो चुकी है और जल भी चुकी है, आप देख सकते हो। और कहीं कहीं दोस्तों यहाँ पे इसकी जो पेपर भी लगता है ऐसा कि ये गला हुआ है। यहाँ पे इसे रिवाइंड करने से पहले हमें क्या करनी है, इस वायर को दोस्तों हमें यहाँ पे जो कट कर लेनी है और कट करके दोस्तों इस वायर को बाहर करनी है। तो यहाँ पे आप दोस्तों कटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो, चाहे दोस्तों यहाँ पे जो ग्राइंडर मशीन का भी इस्तेमाल कर सकते हो इसे बाहर करने के लिए। हाँ, यहाँ पे आपको क्या करनी है, अगर हो सके अगर इस तरह से अगर निकल जाता है तो अच्छी बात है, नहीं निकलता है तो आपको यहाँ पे जो है इसे काट लेनी है। तो चलिए मैं इसे जो है बाहर कर लेता हूँ और इसके बाद आपको मैं डाटा बताता हूँ यहाँ पे कितना नंबर वायर से दोस्तों हम इसे रिवाइंड करेंगे और यहाँ पे टर्न कितना हम यहाँ पे जो है डालेंगे और यहाँ पे इसे किस तरह से रिवाइंड करना है वो भी आपको मैं आगे बताऊंगा। चलिए सबसे पहला नंबर इसे हम कट कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी स्टेटर से दोस्तों हमने यहाँ पे जो कॉइल को जो पूरी तरह से निकाल लिया है। तो यहाँ पर हमें क्या करनी है, सबसे पहला नंबर स्टेटर की मोटाई यानी कि थिकनेस क्या है और आउटर डाई इनर डाई क्या है, ये चीज जान लेंगे, ताकि दोस्तों अगर इस तरह की मशीन आपके पास कोई भी आ जाती है तो इस डाटा को आसानी से यूज कर सकते हो, यानी कि स्टेटर साइज आपकी सेम हो जाएगी। तो अगर फ्रेंड्स स्टेटर की मोटाई की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारी ढाई इंच की आ रही है। यहीं पे दोस्तों अगर इनर डाई की बात की जाए जहाँ पे हमारी आर्मेचर लगती है वो हमारी कितनी आती है, चलिए वो भी देख लेते हैं। यहाँ पे जो हमारी इनर डाई आ रही है दोस्तों वो हमारी 2.1 इंच की आ रही है। यहीं पे दोस्तों ओडी की बात की जाए यानी कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी वो हमारी कितनी आ रही है, 2.9 इंच की आ रही है। यहीं पे दोस्तों अगर इस साइड से अगर बात कर लेते हैं तो इसकी लंबाई हमारी कितनी आ जाती है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों ये हमारी जो है 3.6 इंच की आ रही है। स्टेटर की अगर पूरी गोलाई की बात की जाए तो ये हमारी कितनी आ जाती है, तो ये हमारी जो है साढ़े ग्यारह इंच की आ रही है। यहीं पे फ्रेंड्स स्टेटर की अगर पूरी वेट की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारी एक किलो तीन सौ अड़सठ ग्राम की आ रही है। दोस्तों हमने स्टेटर के बारे में तो जान लिया है। अब दोस्तों यहाँ पे हमें क्या करनी है, इसके अंदर जो हमारी डाटा निकली है वो हम चेक करेंगे। तो चलिए यहाँ पर जो है सबसे पहले हम वायर को चेक करते हैं कौन सी वायर से इसको जो है रिवाइंड की गई है। तो इसे जो रिवाइंड की गई है दोस्तों डबल वायर से रिवाइंड की गई है। इसकी दोस्तों वो हमारी लूप है और यहाँ पे जो है डबल वायर से इसे जो है रिवाइंड की गई है। और कौन सी वायर है चलिए आपको मैं बताता हूँ। तो यहाँ पे आपको जो है गेज मीटर लेके और एक एक करके यहाँ पे जो आपको चेक करनी है सभी घर में किसमें आपकी टाइट जा रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बाईस में फ्रेंड्स हम यहाँ पे डाल रहे हैं तो बड़ी यहाँ पे जो है टाइट जा रही है और इक्कीस में डालने पे दोस्तों आसानी से चल जा रही है और बाईस में यहाँ पे जो है टाइट जा रही है, देख सकते हो। चलिए दोस्तों यहाँ पे दूसरा वायर भी माप लेते हैं। तो यहाँ पे ये भी जो है सेमी जा रही है यानी कि बाईस में और इक्कीस में आसानी से जा रही है। तो ये जो हमारी वायर है फ्रेंड्स ये हमारी बाईस नंबर की वायर है, यानी कि डबल बाईस से दोस्तों इस स्टेटर को रिवाइंड की गई है। और इसके अंदर अगर टर्न की बात की जाए तो टर्न हमें यहाँ पे जो है देखने को मिली है दोस्तों 136 टर्न। अगर दोस्तों 136 टर्न को दो से डिवाइड करते हैं दोस्तों वो हमारी हो जाती है अड़सठ टर्न, यानी कि डबल बाईस से दोस्तों अड़सठ टर्न दी गई है इस स्टेटर में। दोस्तों इस स्टेटर से जो हमारी वायर निकल के आई है आप देख सकते हो टोटल जो हमारी वायर की वेट है दो सौ निन्यानवे ग्राम है। तो यहाँ पे इसकी दोस्तों डाटा कुछ इस तरह से है। अब दोस्तों यहाँ पे डाटा तो हमने जान लिया है। इस स्टेटर से जो हमारी टर्न निकल के आई है वो हमारी 136 टर्न है, यानी कि हम यहाँ पे थोड़ा सा टर्न को बढ़ाने वाले हैं। 136 के जगह दोस्तों हम 140 करने वाले हैं, यानी कि चार टर्न यहाँ पे हम बढ़ा देंगे। तो यहाँ पर हम जो है 70 टर्न इसके अंदर हम डालने वाले हैं बाईस के डबल से। तो यहाँ पर आपको क्या करनी है, स्टेटर में यहाँ पे जो है स्लॉट पेपर लगानी है। तो दोस्तों यहाँ पे पेपर आपको जो है आ, माप के यहाँ पे कटिंग करनी, यानी कि कम से कम यहाँ पे जो है एक एक एम एम यहाँ पे दोनों साइड से हमारी जो है पेपर निकलना चाहिए। चलिए आपको मैं दिखाता हूँ। जो है इसके माप के हिसाब से हमने यहाँ पे जो है पेपर को कट कर लिया है, आप देख सकते हो कुछ इस तरह से दोस्तों हमारे यहाँ पे जो है पेपर निकलने वाली है थोड़ा थोड़ा सा। तो इस पेपर को आपको जो है माप के और यहाँ पे लगा लेनी है। यहाँ पे मैं इसको कुछ इस तरह से लगा देता हूँ, देखिए यहाँ पे इस तरह से हमने यहाँ पे जैसे फिट कर लिया है। इसी तरह दोस्तों यहाँ पर हम जो है चारों स्लॉट में डाल देंगे।
दोस्तों पेपर लगाने के बाद आपको अगला जो स्टेप अपनानी है दोस्तों वो आपकी होगी कॉइल साइज, यानी कि आपको कॉइल साइज यहाँ पे जो है परफेक्ट निकालना पड़ेगा, नहीं तो आपकी वायर भी यहाँ पे जो है ज़्यादा लगेगी। तो चलिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, धागे की मदद से या दोस्तों यहाँ पे एक वायर की मदद से कॉइल साइज निकाल लेता हूँ, या दोस्तों यहाँ पे जो स्लीव की मदद से। कॉइल साइज निकालने के लिए एक हमने स्लीव ले लिया है जीरो नंबर की, और यहाँ पे जो कुछ इस तरह से अंदर डाल लेनी है। देखिए कुछ इस तरह से डालने के बाद यहाँ पे आपको जो है कॉइल साइज निकालनी है। कॉइल दोस्तों आपको यहाँ पे ज़्यादा बड़ा भी नहीं रखना है और यहाँ पे ज़्यादा छोटा भी नहीं रखना है। तो यहाँ पे मैं कुछ इस तरह से इतना मैं कॉइल साइज रखूँगा, देख सकते हो दोनों साइड हल्का हल्का सा हमने यहाँ पे जो है कॉइल को निकाल लिया है। अब यहाँ पे चलिए मैं इसकी लंबाई देख लेते हैं, यहाँ पे हमारी कितनी इंच की आ रही है, कॉइल साइज हमारी कितनी आ रही है, चलिए वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जो हमारी कॉइल साइज आ रही है दोस्तों वो हमारी साढ़े दस इंच की आ रही है, आप देख सकते हो साढ़े दस इंच पे आपको जो है फर्मे को सेट करके और कॉइल को दोस्तों आपको जो है बना लेनी है। तो चलिए दोस्तों आपको मैं कॉइल बना के दिखाता हूँ। दोस्तों इस स्टेटर को रिवाइंड की हुई है बाईस के डबल से। हमें यहाँ पे जो तीन सौ ग्राम वायर चाहिए, बट दोस्तों मेरे पास अभी जो है वायर नहीं है बाईस नंबर तीन सौ ग्राम, बस यहाँ पे जो है दो सौ साठ ग्राम है। यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, बाईस नंबर हम एक वायर लेंगे और दोस्तों यहाँ पे चौबीस नंबर एक लेंगे और एक दोस्तों हम यहाँ पे सत्ताईस नंबर की वायर लेंगे, यानी कि यहाँ पे चौबीस और सत्ताईस को हम मिलाते हैं दोस्तों तो हमारे यहाँ पे जो है बाईस नंबर की वायर बन जाएगी। एक तो हमारे पास बाईस नंबर वायर है ही, और दोस्तों एक वायर हमें और पुराने के लिए यहाँ चौबीस और सत्ताईस नंबर की वायर को हम इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि हमारी बाईस नंबर की वायर बन जाएगी। तो अब यहाँ पे हम जो है तीन वायर को इस्तेमाल करेंगे कॉइल बनाने के लिए। चलिए आपको मैं कॉइल बना के दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स चलिए हम फर्मे को सेट करते हैं साढ़े दस इंच पे। तो आप देख सकते हो हमने यहाँ पे साढ़े दस इंच पे फर्मे को सेट कर लिया। अब दोस्तों यहाँ पे जो तीनों वायर लेंगे और तीनों वायर लेके दोस्तों यहाँ पे हम जो है कॉइल बनाएंगे। तो यहाँ पे कॉइल को जो है कुछ इस तरह से मोड़ लेनी है और यहाँ पे कंट्रोमीटर को जीरो कर लेनी है। अब यहाँ पे टर्न देना हमें यहाँ पे जो है शुरू कर देनी है। यहाँ पे हमें जो है सत्तर टर्न देनी है। तो चलिए यहाँ पे मैं सत्तर टर्न देके कंप्लीट करता हूँ। तो यहाँ पे हमारी जो सत्तर टर्न कंप्लीट हो चुकी है। फ्रेंड्स यहाँ पे एक धागे की मदद से इसे बांध दीजिए और यहाँ पे कॉइल को निकाल लीजिए। तो एक कॉइल की जो हमारी वेट आ रही है दोस्तों आप देख सकते हो ये हमारी एक सौ उनचास ग्राम आ रही है। इसी तरह दोस्तों एक कॉइल हमें और भी बना लेनी है। तो यहाँ पर हमने जो दोनों कॉइल बना के कंप्लीट कर लिया है। चलिए दोनों कॉइल की वेट देख लेते हैं कितनी आ रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारी एक्यूरेट दो सौ निन्यानवे ग्राम आ गई है, यानी कि बिल्कुल सही है। अब चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे कॉइल को जो स्लॉट में डालना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने जो दोनों तरफ एक एक जो स्लीव लगा के कंप्लीट कर लिया और दोनों छोर को दोस्तों हमने यहाँ पे जो एक ही साइड कर लिया है, यानी कि एक हमारी कार्बन ब्रश की ओर जाएगी और एक दोस्तों हमारे स्विच की तरफ जाने वाली है। तो यहाँ पे आपको जो है एक पीवीसी की टुकड़ा लेनी है और इस स्लॉट के अंदर डाल लेनी है। इससे क्या होगी, आपको कॉइल डालने में आसानी होगी। आसानी से दोस्तों आपकी कॉइल दोस्तों स्लॉट के अंदर चल जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पे इस कॉइल को आपको जो स्लॉट के अंदर डाल लेनी है और डालने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो थोड़ा थोड़ा सा यहाँ पे जो पुश कर देनी है, यानी कि आप यहाँ पे जो है नीचे की ओर यहाँ पे दाबिएगा तो यहाँ पे आपकी कॉइल दोस्तों स्लॉट के अंदर आसानी से चल जाएगी। देखिए यहाँ पे कितनी आसानी से स्लॉट के अंदर हमारी ये कॉइल चल गई है। अब इस पेपर को निकाल के आपको एक जो है सेपरेटर पेपर लेनी है और इस स्लॉट को आपको जो है लॉक कर लेनी है ताकि हमारी कॉइल दोस्तों वो बाहर ना आए। तो चलिए यहाँ पे एक साइड से हमने यहाँ पे जो है लॉक कर लिया है। अब दोस्तों यहाँ पर हम क्या करेंगे, दूसरी साइड से दोस्तों वही फिर से पीवीसी पेपर को यहाँ पे जो है लगा के और इस कॉइल को जो है हम चाँप देंगे और ये कॉइल भी दोस्तों हमारी स्लॉट के अंदर आसानी से चल जाएगी। तो देखिए आपको मैं यहाँ पे जो है डाल के दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे कॉइल डालने में दिक्कत नहीं होती है, यहाँ पे आगे थोड़ा सा दिक्कत होगी, आपको मैं आगे बताऊंगा आपको क्या करनी है। तो यहाँ पे देखिए हमारी कॉइल एडजस्ट हो चुकी है स्लॉट में। तो यहाँ पे इस पेपर को निकाल के हमें फिर से जो है एक सेपरेटर पेपर लेके और इसको हम यहाँ पे जो है लॉक कर लेंगे। देखिए हमने यहाँ पे जो है दूसरी साइड यहाँ पे जो है डाला तो एक साइड से हमारे यहाँ पे जो पेपर निकल गई, तो ऐसा हो जाता है। यहाँ पे आप जो है डायरेक्ट कॉइल में ही पेपर लपेट के और यहाँ पे सीधा डाल देते हो तो ये प्रॉब्लम आपको जो है नहीं देखने को मिलेगी। बट कोई नहीं दोस्तों, यहाँ पे हम दोबारा इसे जो है लगा देंगे। तो चलिए दोस्तों हमारी एक कॉइल डल के कंप्लीट हो चुकी है। अब हम यहाँ पे जो है दूसरी कॉइल को इंस्टॉल करेंगे स्लॉट में। तो यहाँ पे जो है दूसरी कॉइल को भी हमने यहाँ पे जो है ले लिया और लूप को दोस्तों हमने यहाँ पे जो है दोनों तरफ निकाल लिया है एक एक लूप को। अब देखिए यहाँ पे मैं स्लॉट के अंदर इस कॉइल को मैं डाल रहा हूँ। तो इस पेपर के ऊपर रख के और इस कॉइल को दोस्तों हम स्लॉट के अंदर डाल देंगे और ये कॉइल भी दोस्तों आसानी से ही चल जाएगी स्लॉट के अंदर। तो चलिए आपको मैं डाल के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए हमारी ये हमारी कॉइल जो है अंदर चल गई है। तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेपरेटर पेपर की मदद से इसे हम लॉक कर देंगे। दोस्तों अब हमें क्या करनी है, दूसरी तरफ आ जानी है। तो यहाँ पे हमें दूसरी तरफ यहाँ पे जो है कॉइल को जो है फिर से सेपरेटर पेपर लगा के और इसे यहाँ पे हम चाँप देंगे। तो इस साइड से भी दोस्तों क्या होगी कि हमारी कॉइल दोस्तों वो स्लॉट के अंदर आसानी से चल जाएगी। तो यहाँ पे फिनिशिंग की बात आती है, फिनिशिंग आपको कैसे लानी है आगे आपको मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस पेपर को निकाल के और सेपरेटर पेपर इसके ऊपर हम लगा देते हैं ताकि हमारी कॉइल दोस्तों वो बाहर ना आए। अब देखिए यहाँ पे तो हमारी ये कॉइल डल के कंप्लीट हो चुकी है। तो चलिए अब यहाँ पे सेपरेटर पेपर हम लगा देते हैं। अब यहाँ पे आपको जो है फिनिशिंग लाने के लिए दोस्तों आपको क्या करनी है, हल्का सा आपको जो है पीछे की ओर कॉइल को जो है मोड़ लेनी है। यहाँ पे आपकी जो है पेपर भी निकल सकती है, बट आपको थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पे जो है इसे पेपर को हम चाँप देते हैं। देखिए हमारे यहाँ पे जो है ये कॉइल भी डल के पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है। बैक साइड से दोस्तों हम थोड़ा सा शेप दे देंगे, यानी कि मोड़ लेंगे पीछे की ओर, तो हमारी यहाँ पे कॉइल एडजस्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे पेपर अगर आपकी निकली है तो यहाँ पे दोबारा आप जो इसे इंस्टॉल कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आप जो है डायरेक्ट कॉइल में ही पेपर लपट देंगे तो यहाँ पे ये दिक्कत नहीं आएगी। हम दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरह से ही डालते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे कॉइल हमारी पूरी तरह से इंस्टॉल हो चुकी है। तो अब यहाँ पे कोई भी काम नहीं है, बस यहाँ पे आपको क्या करनी है, कनेक्शन कर लेनी है। अब दोस्तों कनेक्शन हमें किस तरह से करनी है, तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो एक साइड से हमने यहाँ पे जो है बड़ा सा वायर निकाला था और एक साइड से दोस्तों हमने यहाँ पे जो है छोटा वायर निकाला है।
तो ये दो हमारी जो वायर है दोस्तों ये हमारी कार्बन ब्रश पे जाने वाली है और ये दो हमारी जो वायर है दोस्तों ये हमारी सप्लाई के लिए होने वाली है, यानी कि हमारी ये स्विच के साथ कनेक्ट होने वाली है। दोस्तों यहाँ पे फील्ड कॉइल में ये मायने नहीं रखती है कि आप किस साइड से यहाँ पे जो है सप्लाई की वायर को कनेक्ट करोगे और किस साइड से आप कार्बन ब्रश पे वायर को ले जाओगे। आप जो है दोनों साइड से किसी भी एक साइड से आप जो यहाँ पे कार्बन ब्रश पे ले जा सकते हो, चाहे दोस्तों आप जो है सप्लाई पे ले जा सकते हो। जिस साइड से हमारी छोटी वायर थी दोस्तों उस साइड से हमने यहाँ पे जो है एक एक ब्लैक वायर को कनेक्ट कर लिया है और यहाँ पर हमने जो है वायर को सोल्डरिंग भी कर लिया है और एक एक्स्ट्रा यहाँ पर हमने जो है स्लीव लगा लिया है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर हमें क्या करनी है, स्लीव एक और भी लेके और इसके ऊपर हमें यहाँ पे जो चढ़ा लेनी है और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे इसे हम बांध देंगे ताई की मदद से। और यहाँ पे कॉइल फिनिशिंग लाने के लिए हम क्या करने वाले हैं आगे आपको मैं दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे चलिए मैं स्लीव डाल के कंप्लीट करता हूँ। स्लीव लगा के कंप्लीट कर लिया। अब आपको क्या करनी है, एक ताई लेनी है और ताई की मदद से फ्रेंड्स इस वायर को हमें यहाँ पे जो है बांध लेनी है। और दूसरी साइड से भी फ्रेंड्स हमें क्या करनी है, यहाँ पे स्लीव की मदद से बांध लेनी है। तो इस तरह से दोस्तों हमें यहाँ पे जो है वायर को जो है कुछ इस तरह से बांध लिया है। अब आपको क्या करनी है, दूसरी साइड भी आपको जो है उसी तरह से इस वायर को यहाँ पे रख के और बांध दीजिए। एक कॉटन टेप लेनी है, आप देख सकते हो हम यहाँ पे जो एक कॉटन टेप ले लिए हैं। तो इस टेप को लेके दोस्तों हम यहाँ पे जो इसे बीचों बीच में लेके और इसे हम बांध देंगे। इससे क्या होगा कि हमारी कॉइल यहाँ पे जो थोड़ा सा छोटी भी हो जाएगी और यहाँ पे कॉइल हमारी मुड़ भी जाएगी और फिनिशिंग भी आपको यहाँ पे आ जाएगी। तो चलिए आपको मैं बांध के दिखाता हूँ, इसके बाद दोस्तों आपको मैं फिनिशिंग दिखाऊंगा। इसके बीच से हमें इस टेप को ले जानी है और इस होके दोस्तों हम यहाँ पे टेप को निकाल लेंगे। दोनों साइड से दोस्तों हम इस टेप को यहाँ पे तान के और यहाँ पे बांध देंगे। चलिए यहाँ पे मैं तान के यानी कि इसे मैं खींच लेता हूँ इस तरह से और इसे मैं बांध दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरह से दोस्तों हमने यहाँ पे जो इसे खींच के और बांध दिया। दोस्तों इस कॉटन टेप के जगह पे आप बड़ी वाली ताई का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब देखिए यहाँ पे फिनिशिंग कितनी ज़बरदस्त आ चुकी है, आप देख सकते हो। तो पहले हमारी क्या थी और अब यहाँ पे क्या हो चुकी है। तो और भी यहाँ पे अगर आप फिनिशिंग लाना चाहते हो यानी कि और भी इस कॉइल को उस साइड दाबना चाहते हो, एक बेलनाकार लकड़ी का बुटका लेके और यहाँ पे आप जो हीट कर सकते हो, तो और भी यहाँ पे जो फिनिशिंग आ जाएगी। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है दोस्तों, इस वायर को कुछ इस तरह से रख के इस तरह से और हमें यहाँ पे जो बांध लेनी है इस तरह से। बांधने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है बार्निश कर लेनी है और हमारे यहाँ पे काम हो जाएगी। चलिए दोस्तों यहाँ पे मैं इसमें बार्निश करके और इसे मैं सुखा के और आपको मैं चला के दिखाता हूँ हमारी cutter machine यहाँ पे किस तरह से चल रही है। दोस्तों आप देख सकते हो हमारी फील्ड कॉइल पूरी तरह से बनके तैयार हो चुकी है। हमने यहाँ पे जो बार्निश भी करके सुखा लिया है। अब दोस्तों चलिए इसे फिटिंग की बात आती है, चलिए इसके बॉडी के साथ हम इसे फिट करते हैं। फ्रेंड्स इसे मैं अंदर डाल के और यहाँ पे आपको मैं चला के दिखाता हूँ। तो इसे दोस्तों यहाँ पे आपको जो थोड़ा थोड़ा सा हीट कर लेनी है, तो या इस तरह से आप हीट कीजिएगा, इससे भी अंदर आपकी यहाँ पे चल जाएगी।
इस तरह से हीट करने के बाद हमारी ये अंदर चल चुकी है। तो आइए दोस्तों अब यहाँ पे इसे नट बोल्ट की मदद से हम टाइट कर देते हैं। से टाइट कर लिया। अब दोस्तों यहाँ पे जो हमारी कार्बन ब्रश की वायर है दोस्तों आपको जो है कार्बन ब्रश पे लगा लेनी है यहाँ पे। अब मान लीजिए आप यहाँ पे आर्मेचर को फिट कर देते हैं, अगर आपकी मोटर की डायरेक्शन उल्टी हो जाती है, यानी कि दोस्तों जिस दिशा में इसको चलना चाहिए अगर उस दिशा में नहीं चलती है तो आपको क्या करनी है, कार्बन ब्रश की जो हमारी वायर है दोस्तों आपको आपस में एक्सचेंज कर लेनी है, यानी कि अदला बदली कर लेनी है। आपकी कटर की जो डायरेक्शन होगी दोस्तों वो बिल्कुल सही हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे ये तो हमारी फिट हो गई। अब यहाँ पे जो इसका सामान था वो सब लगा के और यहाँ पे इसे मैं फिट कर देता हूँ और आपको मैं चला के दिखाता हूँ। सो, इस तरह से फ्रेंड्स हमारी cutter machine जो है पूरी तरह से बनके तैयार हो चुकी है। हमने यहाँ पे जो पूरी अच्छी तरह से इसे जो है फिट कर लिया है, आप देख सकते हो। अब दोस्तों आइए आपको मैं चला के दिखाता हूँ इसकी डायरेक्शन किस तरफ है। अगर दोस्तों यहाँ पे आपको जो है क्लॉकवाइज में घूम जाती है, यानी कि इसकी जो डायरेक्शन होती है दोस्तों वो हमारी है एंटी क्लॉक में होती है, उल्टी दिशा में दोस्तों हमारी ये घूमती है। अगर दोस्तों यहाँ पे ये क्लॉक में घूम जाती है तो आपको क्या करनी है, कार्बन ब्रश की जो हमारी वायर दोस्तों उसको आपस में एक्सचेंज कर लेनी है, आपकी डायरेक्शन हंड्रेड परसेंट सीधी हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी डायरेक्शन हमारी किस तरफ है। तो यहाँ पर आप देखिएगा ये हमारी जो है एंटी क्लॉक में घूमेगी, देखिए उल्टी दिशा में हमारे यहाँ पे ये घूम रही है। तो दोस्तों यहाँ पे डायरेक्शन जो है ये बिल्कुल सही है। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है cutter machine की फील्ड कॉइल को आसानी से रिवाइंड कर सकते हो। उम्मीद है दोस्तों ये जानकारी आप लोग को पसंद जरूर आएगी। सो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। हमने कोशिश किया है आप लोग को अच्छी तरह से जानकारी देने की और उम्मीद है आप लोग अच्छी तरह से समझ भी गए होंगे। और जो बंदे दोस्तों चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि जो भी हमारी लेटेस्ट आने वाली वीडियो होगी आप लोग को जल्द देखने को मिले। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई वीडियो और किसी नई फॉल्ट के साथ। तब तक के लिए अलविदा और टेक केयर, बाय बाय।